हेलो दोस्तों, Agri Power JAIPUR के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप सभी दोस्तों का स्वागत है। जैसा कि आप लोगों को पता है, अपनी हॉर्टिकल्चर की क्विज चल रही है, अपनी क्लास नंबर है फिफ्टी। तो जल्दी से क्लास को शेयर कर दीजिए कर दीजिए और लाइक कर दीजिए। अपन लोग अपनी क्लास को आगे बढ़ाते हैं। जल्दी से कमेंट करके बता दो कौन कौन जुड़ गया। Manisha Meena agriculture student, Manisha Meena, Subhash Chandra, Sonam Verma,
शटर भी बंद कर देना है।
Prag Rajput, सभी बच्चों को गुड इवनिंग। व्हाट्सएप ही को नहीं चला। अच्छा जल्दी से कमेंट करके बताओ भी सब बच्चों को आवाज़ सही से आ रही है? बिल्कुल भी,
आप उल्टे
बिल्कुल बिल्कुल सभी बच्चों को प्रणाम। हीरा सरकार, गेमिंग रोक, चीनू तंवर, पराग राजपूत, मनीषा मीणा, गेमिंग रोक, सुभाष चंद्र, मनीषा मीणा, आकाश कुमार, हरीना मीना, सभी बच्चों को प्रणाम भी। जल्दी से क्लास को शेयर कर दो। Sunil sir, yes sir, agriculture student, R के अलावा हेलो सर, हेलो डियर। जल्दी से क्लास को लाइक कर दो और भी बताओ भी आप लोगों को आवाज़ सही से एकदम आ रही है तो अपन लोग अपनी क्लास को आगे स्टार्ट करते हैं भी। बताइए बताइए भी, बताइए जल्दी से। रविंद्र सर का पीछू आ गया, Subhash Chandra, Harina Meena, good evening sir. चलिए भी अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं भी। देखिए आज के दिन का अपना पहला क्वेश्चन, आम में एक प्रकार का मीठा चिपचिपा पदार्थ किस कीट के द्वारा छोड़ा जाता है? आपको ये बताना है जो अपना मैंगो होता है उसके अंदर कौन सा इंसेक्ट है जो एक चिपचिपा पदार्थ छोड़ता है? मिलीबग, फुदका, फलमक्खी या कोई नहीं? जल्दी से कमेंट करके बता दो भी। ओके वही सर, राधे कृष्ण, राधे कृष्ण अभी गुरुदेव चटक मटक के पाए लागू। अच्छा मनीषा मीणा जी राम राम, आ गया, आगे बढ़े। चलिए भी जल्दी से आंसर दीजिए। विक्रम यादव ने सबसे पहले ए आंसर दिए अभी, बताइए भी इसमें राइट आंसर क्या होगा। Love you sir, love you too bro. Sir आज कहाँ घूम रहे थे त्रिवेणी के पास? Sahil Sharma, agriculture student, Chandrakanta Meena,
चाबी टेबल पर रखी हुई है बाहर।
Manju Chaudhary, agri world, R K Lawa, agriculture student, Chanchal Gupta, सभी बच्चे भी सही आंसर दे रहे हो। हिना मीना ए नहीं आएगा अभी इसमें। जब अपना मैंगो हॉपर होता है ना, ऑप्शन नंबर सेकंड एकदम करेक्ट आंसर इसका। आम का फुदका जो होता है ना वो क्या मीठा चिपचिपा पदार्थ छोड़ता है भी, सब बच्चों को ध्यान रखना है। नमस्कार सर जी, नमस्कार भाई धर्म प्रकाश। जल्दी से मुझे ये बताओ आम के फुदके का साइंटिफिक नेम क्या होता है, जल्दी से कमेंट करके बताओ भी सभी बच्चे। आम के फुदके का बताओ भी। साहिल शर्मा बताओ ना सर। मैंगो हॉपर, बिल्कुल मैंगो हॉपर का साइंटिफिक नेम क्या होता है जल्दी से बताइए। कलवंत सहारन, मैंने पहले दया छोटे, कलवंत सहारन क्या बोल रहे हो अभी, क्या साइंटिफिक नेम बता सकता है कोई बच्चा? हाँ अभी मैंगो हॉपर आएगा इसमें। फल मक्खी को क्या बोलते हैं?
बैक्टोसीरा डोरसिला। ठीक है भी, जल्दी से बता दो साइंटिफिक नेम इसका। एटकिनसोनी, बिल्कुल अमेरिटोडस एटकिनसोनी बोलते हैं इसे, ठीक है। सब बच्चे सही आंसर दे रहे हो अभी, ठीक है। देखो अपना जो फुदका होता है ना, मैंगो हॉपर, हॉपर होता है, ये सबसे खतरनाक इसका इंसेक्ट होता है। इसका आक्रमण होता है ना मार्च और फरवरी और मार्च के अंदर होता है, अपना जो मैंगो का फ्रूट होता है। जल्दी से ये बताओ भी, मैंगो के अंदर फरवरी और मार्च के अंदर ऐसी कौन सी मतलब एक्टिविटी होती है जिस वजह से ये आम का फुदका सबसे खतरनाक कीट होता है इसका। जल्दी से कमेंट करके बता दो। अपना मैंगो है उसके अंदर फरवरी और मार्च के अंदर ऐसी कौन सी क्रिया हो रही है जिस वजह से आम का फुदका उसको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है। इस वजह से अपन लोग बोलते हैं आम का जो फुदका होता है वो सबसे हानिकारक कीट होता है अपने मैंगो के लिए। चंद्रकांता मीना बिल्कुल एकदम सही आंसर है, एमरिटोडस एटकिंसोनी। मिलीबग को बोलते हैं क्या अपन लोग, ड्रोसिचा मैंजीफेरा। ठीक है भाई, जल्दी से कमेंट करके बता दो भी ऐसी कौन सी क्रिया होती है। नहीं रुक रही भैया मेरी क्लास रुक रही है बार बार। कोई बच्चा बताएगा? देखो अपनी फरवरी मार्च के अंदर आम के अंदर क्या होती है, फ्लोवरिंग होती है। क्या होती है, फ्लोवरिंग। तो फ्लोवरिंग के टाइम में ये जो अपना इंसेक्ट होता है ना, ये सबसे ज़्यादा आक्रमण करता है, इस वजह से दिक्कत है। सर मस्का डोमेस्टिका, अरे भाई आम का ही है, बताओ भी, क्लास रुक रही है बार बार। एक बार मैं चेक कर लेता हूँ, सभी बच्चे कमेंट करके बताइए भी। फ्रूट फ्लोरिंग, फ्रूट बनता नहीं, फ्लोरिंग होती है इस टाइम, बाद में फ्रूट फॉर्मेशन होगा। मंजू चौधरी फ्लोरिंग, भाई साहब आपके पास नेटवर्क इश्यू हो सकता है। हाँ नेटवर्क इश्यू होगा भी, जल्दी से बताओ भी, क्लास सही चल रही होगी। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, इसमें राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड। देखो अभी अपना नेक्स्ट क्वेश्चन, मिलीबग की कौन सी अवस्था सबसे ज़्यादा हानिकारक होती है। जस्ट अभी बता के आया हूँ मैं आपको मिलीबग के बारे में, इसका साइंटिफिक मैंने डोरसिचा मैंजीफेरा। कौन सी अवस्था सबसे ज़्यादा हानिकारक है, निम्फ, प्यूपा, लार्वा। जल्दी से कमेंट करके बताओ भी इसकी कौन सी अवस्था सबसे ज़्यादा हानिकारक होती है। अम्बे बहार आता है, हाँ भी अम्बे बहार आती है अपने फरवरी मार्च में, जनरली जून जुलाई में इसमें पुष्पन होता है। आम के अंदर फ्लोरिंग आती है, इसी वजह से अम्बे बहार बोलते हैं। सर एकदम सही अच्छी चल रही है, बढ़िया भाई, जल्दी से कमेंट करके बताइए भी सभी बच्चे। चंचल गुप्ता ने सबसे पहले आंसर दिया निम्फ। रविंदर सर का बिच्छू, विक्की यादव, पराग राजपूत, Sunil Kumar, Naseeb, Sonam Verma, agriculture student, good evening sir, good evening agriculture student, R K Lawa, Sonam Verma, सब बच्चे भी ये आंसर दे दो, सभी बच्चों का सही आंसर है निम्फ। देखो भी जो अपना मिलीबग होता है ना, इसकी मादा क्या करती है, इसकी जो मादा इंसेक्ट होती है ना, वो अपनी सोइल होती है ना, सोइल के अंदर क्या देती है, अंडे देती है। तो इससे जनरली लार्वा और निम्फ निकल के, देखो लार्वा निकलता है उसके बाद आता है निम्फ। निम्फ और अडल्ट होते हैं ना, जो अपना प्लांट होता है ना, जैसे कि ये मान लो आप लोग आम है, ठीक है, इस प्लांट के वायवीय भागों में जाएंगे तने से होते हुए, यहाँ से कौन कौन से, निम्फ और अडल्ट, आपको अच्छे से याद रखना है भी, निम्फ और अडल्ट इसके वायवीय भागों में जाके उनके आ, उनको खाने लग जाएंगे। तो इससे क्या होगा भी, मतलब डीप आप लोग बोल सकते हो पत्तियां वत्तियां झड़ने लग जाती है, अब पत्तियां वत्तियों को खाने लग जाएंगे तो प्रकाश संश्लेषण नहीं होगा तो बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। तो भी इसकी जो निम्फ अवस्था होती है ना सबसे ज़्यादा हानिकारक होती है, चपटी होती है मादा कीट। भाई चलो अभी ये बताऊँ मुझे, मिलीबग के नियंत्रण के लिए कौन सी क्रिया अपनाते हैं अपन लोग? अपन ने कल ही बात की थी। देखो भी ऊपर चढ़ रही है तो ऊपर चढ़ने से रोकना है, जल्दी से बताओ भी। Suck the cell sap from leaves and tender trunk, हाँ भी तने से और पत्तियों से वो रस वस चूस लेता है। Jyoti Yadav good evening sir, good evening Jyoti. जल्दी से बताओ भी ऐसी कौन सी क्रिया है जिसके द्वारा अपन लोग भी जो अपना इनके निम्फ और अडल्ट होते हैं उनको अपने स्टेम के ऊपर चढ़ने से रोक सकते हैं। इस क्रिया को एक नाम देते हैं भाई, ग्रीस का यूज करते हो, पॉलीथीन का यूज करते हो, कल ही बताया था मैंने। बिल्कुल Chanchal Gupta, Manju Chaudhary, Parag Rajput. Tree bending, bending नहीं होता, बाइंडिंग, बेंडिंग झुकाना हो गया भाई, जो अमरूद में कर रहे हो आप लोग। Alternate sheet, grass bending, grease लगा के। देखो इसमें क्या आएगा, ट्री बाइंडिंग, ठीक है, अच्छे से याद रखना है भी। जनरली क्या होता है अपन लोग, सर निम्फ क्या होती है भाई, ये आप एंटमोलॉजी पढ़ो ना तब मैं बता दूंगा, बाकी बिल्कुल बेसिक सी बात है ये। निम्फ और अडल्ट, ये फेजेस होती है, सबसे पहले एक, फिर लार्वा, फिर निम्फ, फिर अडल्ट। ट्री बाइंडिंग, बिल्कुल ही पूजा भांबू, चीनू, आर के अलावा सब बच्चे सही आंसर दे रहे हो। इसमें क्या होता है देखिए, अपन लोग पॉलीथीन बांध देते हैं कितनी, साठ सेंटीमीटर की ऊंचाई पे, साठ सेंटीमीटर की ऊंचाई पे अपन लोग अपना जो स्टेम होता है उस पर, जो ट्रंक बोलते हो आप लोग, उस पर आप लोग क्या करोगे, पॉलीथीन बांध दोगे, उस पर लगा दोगे ग्रीस, इससे क्या होगा, वो इंसेक्ट होता है वो ऊपर नहीं चढ़ पाएगा। भी बिल्कुल विक्की यादव, सोनम, सब बच्चों ने सही आंसर दिए। इसमें राइट आंसर अपना ऑप्शन नंबर फर्स्ट भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखो अंतर्राष्ट्रीय उद्यानिकी नवाचार, अंतर्राष्ट्रीय उद्यानिकी नवाचार एवं प्रशिक्षण केंद्र की स्थापना नीदरलैंड के सहयोग से किस जिले में की जा रही है? उदयपुर में, बीकानेर में, जयपुर में, भरतपुर में। सीधी सी बात पूछ रहे हैं, नीदरलैंड जो देश है उसने हेल्प की है अंतर्राष्ट्रीय यानी कि international horticulture innovation and training centre, international horticulture innovation and training centre, इसकी स्थापना कहाँ हुई है बताओ अभी। साठ और तीस लंबाई चौड़ाई, साठ मीटर लंबाई, तीस मीटर, तीस से चालीस सेंटीमीटर चौड़ाई, भाई वो कोई ज़रूरी नहीं, आपसे नहीं पूछेगा ये चीज़, मैं बता रहा हूँ भाई, बाकी याद रख लो भी। पेड़ के पास गहरी जुताई करते हैं। Tree branding, like and share दोस्तों, बिल्कुल सभी बच्चे एक बार क्लास को लाइक कर दो भी जल्दी से। विक्की यादव ने सी आंसर दिया, सुनील कुमार ए। देखो भी बताइए, मंजू चौधरी, नसीब थ्री थ्री फोर, बताओ भी, सोनू राजपूत, विक्की जाट, प्रकाश, नसीब, ओमकला, जयपुर तुक्को मारूं, तुक्का मारने की बात नहीं है, सही है, जयपुर ही आएगा। चंचल गुप्ता उदयपुर पे आ गए, रीना मीना, सुभाष चंद्र। देखो भी सब बच्चों को बता दूंगा अपना जयपुर, जयपुर के अंदर Indian International Horticulture Innovation and Training Centre की स्थापना की गई है, किस देश की हेल्प से? अपने नीदरलैंड की हेल्प से, हेल्प से। तो आंसर नंबर थर्ड एकदम करेक्ट आंसर। अभी अच्छे से एक बार और पढ़ लो, ऐसे क्वेश्चन याद रखने अभी आपको। जयपुर इज राइट, बिल्कुल। एग्री वर्ल्ड, चंचल, रीना मीना, सुभाष चंद्र, पूजा बाबू, प्रकाश। नया है ये, नया है क्या ये? बिल्कुल भी सब बच्चों को याद रखना, ऑप्शन नंबर थर्ड इसमें एकदम करेक्ट आंसर है। बताइए भी नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, सबने याद कर लिया होगा तो। देखो भी नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अभी सबसे पहले थोड़ा सा बता देता हूँ, जो बच्चे कृषि पर्यवेक्षक की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए संपूर्ण कोर्स है मात्र और मात्र पंद्रह सौ रुपये में। और देखिए अगर आप किसी अदर इंस्टीट्यूट से आपने कोर्स ले रखा है तो आपको सिर्फ और सिर्फ पाँच सौ निन्यानवे रुपये में अपनी टेस्ट सीरीज मिल जाएगी। जो बच्चे RPSC डब्ल्यू की यानी कि सहायक कृषि अधिकारी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए संपूर्ण कोर्स है इकतीस सौ रुपये में। और देखो भी अपने पद आ रहे हैं कितने, अस्सी में भी फालतू भी हो जाए। RPSC FSO की तैयारी कर रहे हैं उनके देखो दो सौ पोस्ट है और पच्चीस रुपये में मात्र कोर्स है, माध्यम और हिंदी और इंग्लिश दोनों रहेगा भी। देखिए यहाँ पे हिंदी लिखा हुआ है, जेट के लिए सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपये में कोर्स है मैं, और माध्यम अपना हिंदी है भी। जिन जो बच्चे भी sir it is so little to prize you, my dictionary has less word. अच्छा <laughs> मैं समझ गया इसका अर्थ, पर मैं अब ट्रांसलेट करके नहीं बता पाऊंगा अभी <laughs> इस चीज़ को, तो ये डिक्शनरी छोटी रह गई है मुझे डिस्क्राइब करने में। देखो सब बच्चे देख लीजिए भी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। असंगत कौन सा है बताइए? अश्वगंधा मंडी झालावाड़, लहसुन मंडी बारा, प्याज मंडी भरतपुर, मूंगफली मंडी बीकानेर। जल्दी से बताओ अभी इसमें असंगत कौन सा है। आर के लावा ने भी पूजा को हेलो कर दिया है यार, सही है आपका भी। Maya Bidasara good evening, good evening भी। सर जेट की काउंसलिंग कब स्टार्ट हो गई? नहीं आइडिया। रीना मीना नहीं आइडिया यार इसमें तो। सोनम वर्मा, FSO का पेपर हिंदी में भी आता है क्या? हिंदी में आता है भी प्योर। सर केवल एग्रीकल्चर की क्लास के लिए बताओ भी, एग्रीकल्चर की क्लास के लिए आप इन नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो, सर बता देंगे भी आपको। अलवर, विक्की यादव, दरकेश, चंचल गुप्ता, सब बच्चे सही आंसर दे रहे हो अभी। पराग राजपूत, गुलाब पटेल, माया बिडासरा, अंजलि द्विवेदी, सोनम वर्मा, गौतम कुमार, राम राम सर जी, राम राम गौतम, नसीब अंजू को, रमाना, चीनू कंवर, हेलो मामा, भाई हेलो भांजे, ऑनियन मंडी अलवर। बिल्कुल देखिए भी जिन जिन बच्चों ने सही आंसर दिए, थर्ड आंसर दिए, एकदम सही आंसर है। अपनी जो प्याज मंडी है वो भरतपुर में न होने के बजाय कहाँ पे, अलवर में, तो आपको अच्छे से याद रखना है अभी। बाकी सारे के सारे इसमें राइट आंसर है। ऑप्शन नंबर थर्ड इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अपना सही आंसर है। अभी देखो अश्वगंधा मंडी है झालावाड़ में, लहसुन मंडी है बारा में, प्याज मंडी है कहाँ पे, अलवर में, मूंगफली मंडी है बीकानेर में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। देखो भी निम्न में से किस विधि को ज्यामिति एवं सममिति शैली भी कहते हैं? देखो अपना जो ऑर्चार्ड होता है या गार्डन होता है उसको लगाने की शैली है, आपको ये बताना है ज्यामिति या सममिति शैली कहते हैं, यानी कि दोनों प्रतिबिंबित रूप होते हैं अभी समान होते हैं। औपचारिक यानी कि फॉर्मल, अनौपचारिक यानी इनफॉर्मल, स्वतंत्र शैली यानी फ्री स्टाइल या कोई नहीं। जल्दी से कमेंट करके बता दो भी।
सर मन्नत दादी did not come in class, दादी कब से हो गई भाई वो? देसराज सी, पता ये भी। प्रतिबिंबित का अर्थ है अपन ने जनरली ये गार्डन लगाया, देखो भी, ठीक है, इसका सेम एज it is रूप होगा दूसरी साइड, मतलब दोनों के दोनों क्या होंगे, समान होंगे। पता हो भी कौन सा आएगा भी, बिल्कुल चंचल, प्राग, गुलाब, विक्रम यादव, ओमकला, अंजू, धर्म Prakash, Vijay, Sonam, Reena Meena, formal style gardening, Ravinder sir का बिच्छू। भाई आपको एक है ना, मैं गुड न्यूज़ देने वाला हूँ, लास्ट में याद दिला देना मुझे कि सर आज एक गुड न्यूज़ दोगे आप लोग भी। जो बच्चे कंटेंट की बात करते हैं, सर FSO की वैकेंसी कब आई, जल्द आ रही है अभी। अनिल कुमार बघेल, गुलाब पटेल, ए देखो भाई सभी बच्चे सही आंसर दे रहे हो। औपचारिक शैली, देखो प्रतिबिंबित या सम्मित या फिर जयमिति शैली किसे कहते हैं, अपनी औपचारिक या फॉर्मल शैली को बोलते हैं। जल्दी से ये बताओ इनफॉर्मल या अनौपचारिक शैली को क्या बोलते हैं। इसमें क्या होता है भी अपने ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं, नेचुरली अपने जो गार्डन होता है उसको लगाते हैं। औपचारिक होगा बिल्कुल। चीनू तंवर, बिच्छू कम बोलना आज, अच्छा बुलवा रहे हो क्या? हाँ भी राजभवन दिल्ली में समान जयमिति, बिल्कुल भी एकदम सही आंसर है। पराग राजपूत, देशराज है। बताओ भी अनौपचारिक या इनफॉर्मल शैली का दूसरा नाम क्या है भी, कोई बच्चा बताएगा? एसिमेट्रिकल भाई जल्दी से बता दो। एक शैली और बोलते हैं इसे असमित, हाँ असमित बोलते हैं, पर इसके अलावा कुछ पूछ रहा हूं मैं। इसे जापानी शैली भी नहीं बोलते क्या? जापानी शैली, देखो ऐसा बेसिक क्वेश्चन उठाया जा सकता है अभी आपके लिए। आपको सीधा सा पूछ ले भी अनौपचारिक शैली का दूसरा नाम क्या है, अभी इसे कौन सी शैली भी बोलते हैं। असमित बोल रहे हो बिल्कुल, इनफॉर्मल इंग्लिश में बोलते हैं, और जापानी शैली भी बोलते हैं, ठीक है अभी। और स्वतंत्र शैली भी देखो, अपने घर में भी आप कोई गार्डन वार्डन लगा रहे हो ना, तो वो आएगा अपना स्वतंत्र शैली का। सब बच्चों का सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, इसमें राइट आंसर अपना ऑप्शन नंबर फर्स्ट भी। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। असंगत को छांटिए। वृंदावन गार्डन मैसूर, शालीमार बाग लाहौर, सिसोदिया गार्डन जयपुर, पिंजौर गार्डन चंडीगढ़। देखो भी जितने भी गार्डन दे रखे हैं सारे के सारे फॉर्मल है इसमें। सिसोदिया गार्डन जयपुर, पिंजौर भी, शालीमार भी, वृंदावन भी, मंडोर भी ले लो इसमें एक जो जोधपुर में है, एक मुगल गार्डन है जो कहाँ है, दिल्ली में है, और एक दो अपना रामबाग बच गया यार जयपुर वाला, रामबाग कहाँ पे, जयपुर में। सारे के सारे फॉर्मल शैली के, बताओ अभी कौन सा गलत है? जापानी शैली का टेढ़ा मेढ़ा रास्ता, बिल्कुल चीनो जबर एकदम सही आंसर है। गुलाब Agriculture supervisor की वैकेंसी कब आएगी? जल्द आएगी भाई, दिसंबर तक आ जानी चाहिए। सिसोदिया नहीं होगा भाई, शालीमार कश्मीर, पराग राजपूत। देखो भी इसमें राइट आंसर अपना ऑप्शन नंबर सेकंड। शालीमार जो बाग है वो अपने लाहौर में नहीं है, कहाँ है वो? कश्मीर में। कश्मीर की बजाय आपसे पूछे तो श्रीनगर याद रखना, कश्मीर के अंदर क्या है, श्रीनगर है अभी। तो देखो याद रखना है, शालीमार बाग जो फॉर्मल शैली का है कश्मीर श्रीनगर के अंदर स्थित है, तो आपको अच्छे से याद रखना है। ऑप्शन नंबर बी अपना एकदम या फिर सेकंड एकदम करेक्ट आंसर भी, ठीक है। बाकी के सारे के सारे इसमें फॉर्मल शैली के दे रखे हैं, आपको पता होगा। देशराज सी, सुनील वर्मा, एग्रीवर्ल्ड, सब बच्चे सही आंसर दे रहे हो अभी। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं।
देखो जब वृक्ष सीधी लाइन में दोनों किनारों के ओर लगाए जाते हैं तो उन्हें कहा जाता है, जब वृक्ष सीधी लाइन में दोनों किनारों की ओर लगाए जाते हैं तो उन्हें कहा जाता है टोपियरी कहते हैं क्या, परगोला कहते हैं, एवेन्यू कहते हैं क्या? कोई भी देखो अपना गार्डन है उसमें आप देखो बॉर्डर पे सीधे सीधे लगा रहे हो, तो ये क्या लगा रहे हो आप, कोई भी वृक्ष लगा रहे हो तो उसे क्या बोलोगे बताओ भी, बताइए बताइए। एग्री वर्ल्ड, चंचल गुप्ता, पराग राजपूत, प्रियंका बाना, आर के अलावा सब बच्चे क्या आंसर दे रहे हो? सी एवेन्यू बोलते हैं। रीना मीना, देखो भी सब बच्चों का सही आंसर आ रहा है भी। और कौन, विक्की यादव, सोनम, गेमिंग रोक, सब बच्चे सही आंसर दे रहे हो अभी। अंजू कौर, धर्म प्रकाश आर के अलावा, सुनील कुमार, मंजू चौधरी, मयूरिया, देखो सभी बच्चों का सही आंसर है सी। क्या बोलते हैं इसे? एवेन्यू। जनरली क्या होता है अभी जो अपना बाग होता है या फिर ऑर्चार्ड होता है, अपना गार्डन होता है, उसके अंदर अपन लोग दीवारों के पास पास या फिर चारों ओर लाइनों में क्या लगाते हैं अभी, एक वर्षीय क्या लगाते हैं, फूल लगाते हैं। एक वर्षीय क्या लगाते हैं, फूल लगाते हैं, इसे क्या बोलते हैं, एवेन्यू बोलते हैं। चलो जल्दी से ये बताओ, यहाँ पे मैंने एक वर्षीय रख दिया। जो अपनी सड़क होती है, ये मान लो क्या है, सड़क, सड़क के यहाँ पे देखो लाइनों पे अपन लोग वृक्ष लगाएंगे तो वो एक वर्षीय होंगे या बहुवर्षीय होंगे? मेरा क्वेश्चन क्या है, देखो सड़क के चारों ओर जो वृक्ष लगाए जाते हैं उन्हें भी बोलते हैं कि अपन लोग, सड़क के चारों ओर जो वृक्ष लगाए जाते हैं उसे भी क्या बोलते हैं, एवेन्यू बोलते हैं। इसके अंदर जो वृक्ष लगाएंगे अपन लोग वो एक वर्षीय होंगे या फिर बहुवर्षीय होंगे? मैंने एक वर्षीय बता चुका हूँ भी, अपने गार्डन के अंदर लगाएंगे भी, अपने जो भी फ्लोर्स वगैरह होते हैं। यहाँ पे बताओ भी कौन से वृक्ष लगाते हैं, एक वर्षीय या बहुवर्षीय? बहुवर्षीय, एग्रीवर्ल्ड पेरी एनुअल। कृषि शब्द में ऐसा क्या है कि मैं कम बोलूँ? क्या पूछ रहे हैं, मैंने ऐसा क्या कर दिया? नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं, आप बोलिए भी। पेरी एनुअल, बहु, अंजू कौर, चंचल गुप्ता। देखो आपको यही क्वेश्चन था, मैं समझाना चाह रहा था, कल को आपको पूछ ले भी आपको एवेन्यू ट्री लगाना है और किसके अपनी जो सड़क होती है उसके चारों ओर किनारों पे सफेदा और नीम आपको याद रखना है भी, ठीक है। ये देखो ये मैं बाद में कभी थ्योरी में बताऊंगा आपको ये सारी चीज़ें। आपको क्या याद रखना है, बहुवर्षीय फल अपने जो प्लांट होते हैं वो लगाते हैं अभी, ठीक है, अच्छे से याद रखना। और अपने गार्डन में एक वर्षीय लगाते हैं। चलो जल्दी से ये बताओ टोपियरी क्या होता है? टोपियरी क्या होता है? परगोला तो क्या होता है भी, जन अपनी जो लताएं वगैरह होती है उनको अपने गेट के शेप में ऐसे ऐसे चढ़ा देते हैं, उस चीज़ को क्या बोलते हैं, परगोला बोलते हैं। जल्दी से बता दो भी टोपियरी किसे बोलते हैं, छोटा सा एक बेसिक सा आप लोग कमेंट कर दो, मैं समझ जाऊंगा, आप लोगों को पता है टोपियरी कैसे बोलते हैं। जल्दी से बताइए अभी बच्चों, कमेंट करके जल्दी से बताइए। कोई सुपरवाइजर बनेगा पंडित गेमिंग रो। पशु पक्षियों को आकार देना, देखो कोई भी जीवित चीज होती है ना, जीवित चीज या फिर एनिमल का आकार देना, हाँ भी देखो जीवित जीव या फिर अपने जीवित चीज बोल दिया मैंने, उनका आकार देना क्या होता है, अपना टोपियरी होता है। बिल्कुल भी आप सब बच्चों को एनिमल के जैसे, हाँ एनिमल के जैसे आकृति देना, पशु पक्षियों का आकार, चीनू तंवर, विक्रम यादव, देसरा, सब बच्चों का सही आंसर। अभी बाड़बंदी नहीं होता, अभी बाड़बंदी हेज को बोलते हो आप लोग। ज्योमेट्रिक देना, एनिमल एंड बर्ड्स के डिजाइन देना, हीरा लाल भाई, हीरा लाल स्वागत है। इसमें राइट आंसर अपना ऑप्शन नंबर फर्स्ट। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। देखिए अपना अगला क्वेश्चन, किस विधि द्वारा एक ही शाखा से अधिक पौधे तैयार किए जाते हैं? देखो सारी की सारी मेथड किसकी है, लेयरिंग की है। आपको ये बताना है इसमें से कौन सी मेथड है जिसमें एक से ज़्यादा पौधे तैयार कर सकते हो। शीर्ष दाब यानी कि टिप लेयरिंग, सर्पा सर्पाकार दाब यानी कि सर्पेटाइन लेयरिंग, स्टूल दाब या फिर माउंड लेयरिंग। बताओ भी, एलिफेंट का दे दो भी आप। <laughs> चंचल गुप्ता supervisor बनेगी अब की बार, बिच्छू बनेगा, सॉरी बनेगी नहीं, बताइए भी जल्दी से आंसर दीजिए। हाँ बिच्छू बन गया तुम तो भाई। सुनील कुमार, पराग, विक्रम यादव, चीनू तंवर, सब बच्चे भी याद भी आंसर दे रहे हो चौधर से जाटा की। सभी बच्चे एक बार जल्दी से अपनी क्लास को लाइक कराओ भी, एक बार जल्दी से क्लास को लाइक कराओ। मैं तो देखिए मैं आपको आंसर बता देता हूँ, बिल्कुल सब बच्चों का सही आंसर है सर्पाकार यानी कि सर्पेटाइन। देखो जनरली लेयरिंग देखो तीन तरह की बताई है इसने। सबसे बोला है, सबसे पहले बोला है कि ये शीर्ष दाब। देखिए शीर्ष दाब क्या होता है, कोई भी फ्लेक्सिबल ब्रांच होती है ना अपनी, उसको पकड़ो और मिट्टी में दबा दो, इसका टिप एरिया, इसे क्या बोलते हैं, टिप लेयरिंग। ये अपनी ब्लैकबेरी और रोजबेरी का एग्जाम्पल होता है अभी। ब्लैकबेरी और रोजबेरी के अंदर प्रोपोगेशन करते हैं अपन लोग फर्स्ट मेथड से, शीर्ष विधि से। जल्दी से आप लोग बता दो, ये टिप लेयरिंग आप लोग समझ चुकी हो। सर्पेटाइन लेयरिंग या फिर सर्पाकार दाब क्या होता है, या फिर इसके एग्जाम्पल बता दो भी। सर्पेटाइन लेयरिंग के एग्जाम्पल बता दो, यूपी टीजीटी पीजीटी सभी लाइक एंड शेयर करो। बिल्कुल अपनी जो सर्पेटाइन लेयरिंग होती है या फिर सर्पिलाकार दाब होता है, Asmit good evening, good evening भी, जल्दी से इसके एग्जाम्पल बता दो। बिच्छू नहीं पहले मैं, हाँ भाई सब बनोगे यार supervisor, मेहनत कीजिए आप लोग। इसके एग्जाम्पल बताइए। अभिषेक सिंह बिल्कुल आपका राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर सी नहीं आएगा भाई इसमें, ऑप्शन नंबर सेकंड अपना एकदम करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का। जल्दी से बताओ अभी। अरे भाई सर्पाकार में अमरूद नहीं आएगा, माउंट लेयरिंग होता है। स्ट्रॉबेरी बिल्कुल सुनील कुमार आर के अलावा, गुआवा में नहीं होगा बेटा। चमेली एंड स्ट्रॉबेरी, देखो चमेली स्ट्रॉबेरी अपने को मुख्यतः इसके एग्जाम्पल याद रखने भी, ठीक है। स्ट्रॉबेरी और चमेली। माउंट लेयरिंग होता है भी या स्टूल दाब होता है किसका, अमरूद का, ठीक है। अच्छे से याद रखना है आपको, थोड़ी डिफरेंट मेथड है ये जो अपनी माउंट लेयरिंग होती है। मोगरा, हाँ चमेली, जैस्मिन सेमबैक बोलते हैं क्या मोगरा को, चमेली, जैस्मिन ग्रैंडिफ्लोरस, बहुवर्षीय, क्या बहुवर्षीय किसका आंसर दे दिया अभी। देखो इसमें राइट आंसर अपना ऑप्शन नंबर सेकंड सर्पिलाकार दाब। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। देखो अंगूर के फल बीज रहित होने का कारण होता है, बताओ जो अंगूर होता है उसके फल बीज रहित होते हैं। नर जननांगों का अपरिपक्व होना, मादा जननांगों का अपरिपक्व होना, अत्यधिक परागण का होना या भ्रूण का नष्ट होना, जल्दी से बताओ भी। रनर स्ट्रॉबेरी में होता है, देख जनरली रनर्स, देखो रनर्स और उसमें क्या डिफरेंस करोगे आप लोग, थोड़ा सा ये भी बता देता हूँ। रनर्स होता है ना, उसके अंदर क्या होता है भी, सामान्यतः खुद ब खुद अपन कुछ ही नहीं कर रहे, अपना जो प्लांट होता है या फिर जो भी ग्रास वगैरह होती है, जैसे कि आपने स्ट्रॉबेरी बोला, स्ट्रॉबेरी क्या करेगी, उसकी ब्रांचेज वगैरह खुद ब खुद ऐसे वृद्धि करती रहेगी, ऐसे ऐसे करके, ठीक है। जहाँ जहाँ से मिट्टी के संपर्क में आएगी तो वहाँ से इसमें ग्रोथ हो जाएगी। इसे आपने बोल दिया रनर्स। अब आप लोग जबरदस्ती करवा रहे हो, कोई चीज़ जबरदस्ती करवा रहे हो तो उसे सर्पेंटाइन लेयरिंग में ले लिया। अभी पार्थेनोकार्पी आगे बताऊंगा, अभी पहले से पहले आंसर दो इसका। बिल्कुल भी सोनू राजपूत, रविंदर सर का बिच्छू, चौधर सर जाटा की, Parag Rajput, Ravinder sir, Priyanka Bana, embryo abortion. Embryo abortion सेब के अंदर होता है, इसके अंदर आपको अलग टर्म यूज में लेनी है, क्या, पोलन, पोलन इंपोर्टेंस यानी कि पराग नपुंसकता, ठीक है, या फिर भ्रूण का नष्ट होना, इसे बोल सकते हो आप लोग, ठीक है। एम्ब्रियो अबॉर्शन भी बोल सकते हो। एम्ब्रियो अबॉर्शन सीधा सीधा पूछे आपको तो किसमें बताना है, सेब के अंदर, ठीक है। और अपने अंगूर के अंदर पूछे तो पोलन इंपोर्टेंस या फिर भ्रूण का नष्ट होना, अच्छे से याद रखना भी, ठीक है। सर सीड होते हैं, देखो भी पार्थेनो सीड होते हैं आप लोग बोल रहे हो, वो आ, मैंने आपको बताया था एक दिन भी, आंशिक बीज हो भी सकते हैं नहीं भी हो सकते, इसमें सीड होते हैं लेकिन वो एडिबल होते हैं, इस वजह से इसमें माना नहीं जाता भी सीड होते हैं या नहीं होते हैं। जैसे कि आपने केले में सुना होगा, केले के अंदर भी सीड होते हैं लेकिन वो एडिबल होते हैं, अपन लोग खा सकते हैं उसे, निकालते नहीं है, तो आपको अच्छे से याद रखना है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी अपना सभी बच्चों का सही आंसर है अभी इसमें, ठीक है। चलो एक क्वेश्चन बता दो तब तक आप लोग। स्टेरिलिटी कौन कौन से फ्रूट में पाई जाती है, लेकिन अंगूर में तो स्वपरागण होता है। देख भाई स्वपरागण होता है, पराग राजपूत। देखो सर Agriculture supervisor वैकेंसी आएगी, हाँ भी जरूर आएगी। आप पढ़ रहे हो ना, अंगूर के अंदर अपन लोग जनरली टर्म पढ़ते हैं पार्थेनोकार्पी, ठीक है। स्वपरागण भी होता है, पोलन इंपोर्टेंस भी होता है, बिच्छू नहीं पहले में, हाँ भाई पहले तू जल्दी से मुझे ये बता दो स्टर्लिटी इनकी किस्में होते हैं ना, उनके अकॉर्डिंग होता है भी ये सारी चीज़ें। स्टर्लिटी किन किन फ्रूट में होती है अभी, यानी कि बंध्यता, जो नर बंध्यता ले लो आप लोग, मादा बंध्यता, इस तरह। सुरेंद्र जाट लिया गुरु जी बताओ भी जल्दी से, स्टर्लिटी कौन कौन से फ्रूट में पाई जाती है, कब तक और कितनी पोस्ट आएगी भी। देखो ये नहीं बता सकता मैं कब तक आएगी कितनी पोस्ट आएगी। आम और आंवला प्रियंका बाना नहीं आएगी, अरे आएगी भी। देखो सेब और आड़ू याद रखना आपको अच्छे से, ठीक है। और इसमें राइट आंसर अपना ऑप्शन नंबर फोर्थ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। देखो भी असंगत कौन सा है, अमरूद का कुल मिट्रेसी होता है, अमरूद की ललिता किस्म का रंग गुलाबी होता है, अमरूद अरका मृदुला बोनी किस्म है अमरूद की, अमरूद का उद्गम स्थल भारत है। जल्दी से बताओ असंगत कौन सा है। आंवला, केला, बेर बिल्कुल भी, अनोला, बेर सेब नहीं आएगी, अरे आएगी एप्पल, हाँ भी एप्पल जनरली आपको एप्पल और आड़ू याद रखना है अभी मैंगो में। देखो मतलब अपन लोग पढ़ते हैं अभी बहुत सारी टर्म्स पढ़ लेते हैं, इसके अंदर ये भी होता है, ये भी होता है, ये भी होता है। हेयर स्टाइल ही सर आपकी हेयर स्टाइल, अरे भाई बिल्कुल सिंपल सा है यार।
गेमेटोफाइटिक सेब और बेर, डी। रीना एग्रीवर्ल्ड, मंजू चौधरी, सब बच्चे डी आंसर दे रहे हो। जल्दी से ये बताओ भी अमरूद का उत्पत्ति स्थल कहाँ है, फिर भारत नहीं है तो जल्दी से कमेंट करके बताइए भी बच्चों। अंजू कौर, प्रियंका, ओमकला, विक्की, मयूरिया, पराग राजपूत, सब बच्चों का राइट आंसर है। जल्दी से कमेंट करके बताओ भी अमरूद का अपना उद्गम स्थल कहाँ होता है। कुल मिट्रेसी होता है। देखो जो अमरूद की ललिता किस्म होती है उसमें गुलाबी कलर होता है लाइकोपिन की वजह से, और सी I S S द्वारा ये निकाली गई वैरायटी है। कहाँ होता है अभी? मैक्सिको, बिल्कुल याद रखना आपको क्या, मैक्सिको, अच्छे से याद रखना। चलो जल्दी से ये बता दो भी अमरूद का पुष्करम क्या होता है, पुष्करम कैसा होता है इसमें, और क्या बताओगे आप लोग, क्या बच गया? बॉटनिकल नेम सबको पता ही है, पुष्करम बताओ भी जल्दी से इसका। लाइक एंड शेयर दोस्तों, बिल्कुल भी क्लास को लाइक कर दो जल्दी से। मैक्सिको, हाँ भी चिन्ह तवार बिल्कुल सही आंसर है तेरा। पुष्करम बता दीजिए भी एक बच्चा जल्दी से, कोई भी बताएगा। सोलेटरी होता है भी इसमें, बिल्कुल सोलेटरी आपको याद रखना है। खट्टे फलों में मैंने क्या बताया था, सोलेटरी, साइमोस नहीं सोलेटरी। पेनिकल कहाँ से आ गया भी अमरूद में, अंगूर का बता रहे हो मंजू चौधरी, ये कंफ्यूजन दूर कर लो थोड़ा सा, पहले मैं भी कंफ्यूज हो जाता था इससे भी। अमरूद और अंगूर आपको याद रखना है, अंगूर पेनिकल, आम पेनिकल, और अपना अमरूद होता है उसमें क्या है, सोलेटरी। अमरूद थोड़ा खट्टा होता है इस वजह से थोड़ा याद रखना भी आप, ठीक है। ऐसे हो जाता है भी, कोई इशू नहीं है भाई, आपने बहुत अच्छा याद कर रखा है। इसमें ऑप्शन नंबर फोर्थ अपना एकदम करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखो भी पपीता का अन्य नाम है, पपीता का अन्य नाम क्या है? मेलन ट्री, बैकयार्ड फ्रूट, उष्ण व उपोष्ण क्षेत्र का आश्चर्य फल या सभी। जल्दी से बता दो भी, जल्दी से कमेंट करके बताइए भी अपना जो पपीता होता है उसका अन्य नाम क्या है? क्या इसे मेलन ट्री बोलते हैं, बैकयार्ड फ्रूट बोलते हैं, उष्ण व उपोष्ण क्षेत्र का आश्चर्य फल बोलते हैं या सभी? जल्दी से कमेंट करो भी। शीना यादव, पराग, चंचल गुप्ता, रीना मीना, प्रियंका बाना, एग्री बाई मेवल, एग्री वर्ल्ड, कृष्ण, नवदीप, गेमिंग रोक, विक्की यादव, चंचल गुप्ता, सब बच्चे भी सही आंसर दे रहे हो। सोनू, अंजू को, रमाना, ए होगा, हाँ ए तो होगा, मेलन ट्री बिल्कुल भी कल ही बताया था मैंने, all of this. Option number fourth इसका एकदम करेक्ट आंसर। चलो मेलन ट्री से मुझे याद आ गया, मलाका ट्री किसे बोलते हैं अभी? मलाका ट्री, जल्दी से कमेंट करके बताइए दोस्तों, मलाका ट्री किसे बोलते हैं, बताओ अभी। सोनू राजपूत, कृष्ण गर्ग, खर, खरनाल क्या, खारल, सुनील कुमार, गौतम, आर के अलावा सब बच्चों का सही आंसर था। विजय जाखर, जल्दी से बताइए भी मलाका ट्री किसे बोलते हैं? बिल्कुल भी यही पराग राजपूत, मैंने आप लोगों को कल ही बताया था किसे बोलते हैं अपन लोग, ये आंवला को बोलते हैं। मलाका ट्री किसे बोलते हैं? आंवला को। और मेलन ट्री किसे बोलते हैं? पपीता को। बैकयार्ड फ्रूट किसे बोलते हैं? पपीता को। उष्ण व उपोष्ण क्षेत्र का आश्चर्य फल भी पपीता को बोलते हैं। ऑप्शन नंबर फोर्थ इसमें एकदम करेक्ट आंसर था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं, पपेन निकालने का सर्वोत्तम समय। चलो पपेन का अपन लोग पूरा ही पढ़ लेते हैं। बिल्कुल सब बच्चों का गौतम कुमार, प्रियंका बना, सब बच्चे सही आंसर दे रहे हो। कौन सा समय सही है? छः से नौ बजे सुबह, दोपहर में बारह बजे, शाम को सात, या कोई नहीं? बताओ भी, बताओ बताओ।
गेमिंग रोक, प्रियंका बाना, अंजू को, रमाना, सब बच्चे सही आंसर दे रहे हो अभी, मुझे पता है ये सही आंसर दोगे आप लोग, विक्रम यादव। चलो इसमें मैं कुछ ही नहीं बताऊंगा आपको, ऑप्शन नंबर फर्स्ट अपना एकदम सही आंसर है। जल्दी से ये बताओ अभी पपेन के अंदर प्रोटीन कितनी परसेंट होता है, प्रोटीन कितने प्रतिशत होता है, और क्या बताओगे भी इसका परिरक्षण करने के लिए कौन सा केमिकल यूज करते हैं, जल्दी से बता दो दो चीज़ें भी। नेट स्लो है सर, अच्छा नेट स्लो है क्या नरेश धाकड़। तीन एम एम का चीरा, देखो भी पराग राजपूत, देखो थोड़ा सा बता देता हूँ, प्रोटीन होता है सेवेंटी टू पॉइंट टू परसेंट, ठीक है। अब देखो थोड़ी सी बात कर लेते हैं अपन लोग पपेन की। कोई भी फ्रूट है अपने, कोई भी क्या पपीते का फ्रूट है, तीन माह का हो गया ये, फ्रूट फॉर्मेशन स्टार्ट हो गया, तीन महीने का है, और क्या साथ में है कच्चा, कच्चा फ्रूट है। इसके अंदर अपन लोग क्या करेंगे, एक चीरा लगाएंगे, कितने एम एम का, तीन एम एम का, तीन एम एम का, तीन, तीन एम एम का चीरा और तीन महीने का ही फ्रूट है, ठीक है। अभी अपन ने लगाया चीरा, इससे एक निकला क्या लेटेक्स, लेटेक्स निकला, तो लेटेक्स निकला, इसको अपन ने क्या कर लिया अभी इकट्ठा कर लिया, इसे क्या बोल दिया पपेन, इसे बोल दिया क्या पपेन। अब चलो पपेन को सुखाना है, पपेन को सुखाने के लिए कितने डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर चाहिए जल्दी से बता दो भी। और पपेन के अंदर कौन सा एंजाइम होता है, दो क्वेश्चन है मेरे, पपेन को कितने डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पे सुखाना चाहिए और पपेन के अंदर कौन सा एंजाइम होता है जो अपने देखो पेट के लिए बहुत अच्छा होता है, मतलब पाचन क्रियाओं के लिए बहुत अच्छा होता है। हाँ तीन बटा चार के एम एस, क्वान्टिटी मत लिख भाई, कोई नहीं पूछेगा। साढ़े तीन सौ से हज़ार पी पी एम। पेप्सिन, बिल्कुल प्रियंका बाना। एंजाइम कौन सा होता है, पेप्सिन, ठीक है। और सुखाने के लिए टेम्परेचर बताएगा कोई, पिचपन परसेंट पेप्सिन एंजाइम, हाँ एंजाइम पेप्सिन है बिल्कुल। एग्री वर्ल्ड, मोनिका, ओमकला, सब बच्चे आर के अलावा सही आंसर है अभी। और इसके अंदर जल्दी से बताओ भी सुखाने के लिए टेम्परेचर भी अपने को पपेन सुखाना है तो कितने डिग्री टेम्परेचर सेंटीग्रेड तापमान होना चाहिए भी, बताएगा कोई बच्चा? चलो मैं ही बता देता हूँ फिर, बता दो बता दो भी जल्दी से। पिचपन से साठ, सर मैं आ गया आपका लाडला, अच्छा मेरा लाडला, आजा मेरे लाडले भाई। पपेन किस में मापा जाता है, पपेन किस में मापा जाता है, एम एम में ले ले भाई, सॉरी ग्राम में, किस में, ग्राम में मापोगे आप। पर प्लांट कितना, दो सौ ग्राम पपेन मिलता है अभी, ठीक है। अभी पचास से साठ डिग्री, कितना, पचास से साठ डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पे पपेन को सुखाते हैं। अपन ने क्या अपना तीन माह पुराना एक कच्चा पपीते का फल था, उसमें तीन एम एम का लगाया चीरा, उससे एक लेटेक्स निकला, उसे क्या बोल दिया पपेन। पपेन में एंजाइम है क्या, पेप्सिन, ठीक है। पर प्लांट दो सौ ग्राम अपना क्या पपेन निकलता है। और उसके बाद देखो सुखाने के लिए पचास से साठ डिग्री सेंटीग्रेड तापमान उपयुक्त होता है, सारी बातें बता चुका हूँ अभी। और पपेन के लिए सबसे उपयुक्त किस्म कौन सी होती है जल्दी से बता दो अभी, सबसे उपयुक्त किस्म, सबसे बेस्ट किस्म कौन सी होती है ये बता दो, तब तक मैं बता देता हूँ। कल बताया था मैंने पूसा मैजेस्टी, पूसा मेजेस्टी एक बहुत अच्छी किस्म है पपेन के लिए, लेकिन सबसे बेस्ट कौन सी होती है बताओ? हाँ भी सी मैटिंग भी होती है इसके अंदर अपने सीड प्रोडक्शन के लिए, पपीते के अंदर सीड प्रोडक्शन के लिए सी मैटिंग मेथड होती है। ये भी बता दूंगा कभी करवाऊंगा तब, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है JET ICAR BHU वाले बच्चों के लिए। कॉपी पेस्ट ना करिए भी, हाँ भी कॉपी पेस्ट मत करें, सब बच्चे बताएं भी। सी ओ फाइव बिल्कुल, विक्रम यादव, चंचल गुप्ता, विजय जाखर, महावीर प्रसाद वर्मा, प्रियंका बाना। सर कितना सी ओ फाइव दे बताओ? रीना मीना क्या बोला है अभी? सी ओ फाइव सी ओ सिक्स चमड़ा उद्योग में काम में लेते हैं बिल्कुल भी। सी ओ फाइव कौन सी वैरायटी होती है सबसे बढ़िया? सी ओ फाइव बिल्कुल सब बच्चों का सही आंसर। ऑप्शन नंबर फर्स्ट अपना इसमें राइट आंसर था भी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए पपीते का रिंग स्पॉट वायरस का वाहक है, आपको पता रिंग स्पॉट वायरस का वाहक या फिर वेक्टर कौन सा इंसेक्ट होता है? माहू, सफेद मक्खी, लीफ ऑफर। जल्दी से कमेंट करके बता दो भी। सी ओ फाइव सीना यादव बिल्कुल सब बच्चों का सही आंसर है। जय वीर तेजा जी भी, जय वीर तेजा जी जल्दी से बताइए भी। तो अपना पपीता होता है उसके अंदर रिंग स्पॉट वायरस का वाहक कौन सा इंसेक्ट होता है? आ, सर आप बता दो, मेंबर ऐड करो सभी, मैं बता दूंगा भाई। स्पीड सेकंड, सफ़ेद मक्खी कहाँ से दे रहे हो अभी? दीजिए दीजिए अभी। एफिड बी सेकंड। गुरुजी अमेरिका से फ़ोन, यूट्यूब, नवदीप, केसरिया, स्मित, नसीब, सब बच्चे भी गलत आंसर दे रहे हो, सबके सब बच्चे गलत आंसर दे रहे हो। सबसे पहले बता दें सफ़ेद मक्खी अपने पपीते के अंदर क्या होता है? Leaf curl virus, leaf curl virus किसी के अंदर भी लीफ कर्ल वायरस हो उसके अंदर क्या आएगा? अपना सफ़ेद मक्खी आता है, जनरली सामान्यतः मुख्यतः, एक आधे में अलग हो सकता है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड अपना एकदम गलत आंसर था, ठीक है। पूछा जाइंट, गुड इवनिंग गुरुजी। अफिद क्या लिखे सर? आ, सही है एफिड। ऑप्शन नंबर फर्स्ट अपना एकदम सही आंसर भी, माहू या एफिड। देखो माहू होता है ना वो सफ़ेद जो अपना रिंग स्पॉट वायरस होता है उसका क्या होता है, वेक्टर की तरह कार्य करता है, और लीफ कर्ल वायरस के लिए होता है सफ़ेद मक्खी। आप लोगों को अच्छे से याद रखना है भी, ठीक है। हाँ एफिड सर रोग वजह एफिड है, aphid aphid C answer, C नहीं है या लीफ होपर है भाई ये। ऑप्शन नंबर ए जिन जिन बच्चों ने आंसर दिए हैं उनका एकदम सही आंसर है। इसमें क्या आएगा? पपीते का रिंग स्पॉट अपने किसकी वजह से होता है? माहू या एफिड की वजह से, ठीक है अभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। लावा सुनील कुमार सोनी सर, अरे मुझे मजे में होना, और सर वहाँ भी बिल्कुल मजे में हूँ। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पपीते के जड़ सूत्रकृमि रोग का नियंत्रण किया जाता है। जड़ सूत्रकृमि रूट ने, रूट नोट नेमेटोड का बताइए भी, डाइमिथोइड से, इमिडाक्लोप्राइड से, कार्बोफ्यूरन से या फिर सभी से। जो देखो भी पपीते के अंदर क्या जड़ सूत्रकृमि एक रोग लगता है, उसके लिए नियंत्रण बताओ भी। कीट को तो एफिड ही है ना, चीनो दवर। देखो भी एफिड, जैसिड, जैसे कि जैसिड को माहू बोलते हैं, एफिड को क्या था रे अभी एफिड ही बोल दिया था क्या?
सर आप कहाँ से हो? भाई मैं जयपुर से हूँ, जल्दी से कमेंट कीजिए। Sir please bro and sister like करो वीडियो, भाई सभी लाइक करो भी। बिल्कुल सभी बच्चों का सही आंसर है। पपीते में जड़ सूत्रकृमि रोग का नियंत्रण किससे करते हैं? कार्बोफ्यूरन से। चलो मेरा एक छोटा सा क्वेश्चन है, पूछ लेता हूँ। इसमें अपना ऑप्शन नंबर थर्ड एकदम सही आंसर है। केले के अंदर एक नेमेटोड लगता है, उसका नाम बताओ भाई। केले में एक नेमेटोड लगता है, उसका नाम बता दो जल्दी से कमेंट करके बच्चों। कार्बोफ्यूरन सभी अभी सही आंसर है सभी बच्चों का, जल्दी से बताइए। सोनम वर्मा आप भी आंसर दीजिए। अपने केले के अंदर एक नेमेटोड लगता है, उसका जल्दी से नाम बता दो भी, ठीक है, जल्दी से कमेंट करके बताइए भी। और ये क्वेश्चन तो आप लोग सुन ही चुके होंगे भी, जो भी नेमेटोड होता है जनरली अपनी जो रूट होती है उसी पे सबसे ज़्यादा इन्फेक्शन करता है या फिर अटैक करता है। जल्दी से कमेंट करके बताओ भी बच्चों, अपने केले के अंदर कौन सा नेमेटोड लगता है, कोई बच्चा बताएगा? कोई भी जो होनहार छात्र हो हमारा, कमेंट करके बता दीजिए भी। केला सर वैसे Agriculture supervisor के, अरे भाई केले से क्वेश्चन आ जाता है। माइक्रोकोकस म्यूसिकोला, मशरूम कब करा, मशरूम कराएंगे Reena Meena don't know, Chanchal Gupta, Sunil Kumar चार। अरे सुनो मुझसे पूछ लो, कुशाल फौजदार ओल, इसका आंसर नहीं मैंने पूछा था। देखो इसमें क्या आएगा, बेरोइंग नेमेटोड, अच्छे से रट लेना भी, बेरोइंग नेमेटोड किसमें लगता है? अपने केले के अंदर लगता है, ठीक है अभी। चलिए इसमें राइट आंसर था ऑप्शन नंबर थर्ड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। देखो अभी आम व अनार के पुष्पक्रम किस प्रकार के होते हैं, आपको बताना है। मैंगो और अनार का पुष्पक्रम बताना है कौन सा होता है। Spadix hypanthidium, spadix panicle, panicle hypanthidium, कोई नहीं भी, बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन है, बता दो, नो आइडिया कोई बात नहीं। बेरोइंग नेमेटोड होता है, आपको याद रखना है। मेलाइनोगेनी स्पीसीज, ये रूट नोट वाला नेमेटोड अभी नसीब, बताओ भी। बीस एक नाम होते हैं अपने जो नेमेटोड होते हैं उनके, वो रट्टा मार लो यार, उनसे पूछ लेता है, सी आंसर दे रहे हो, I don't know, कोई बात नहीं भी। चौधर से जाटा I don't, Vicky, Anju Kaur, Seena, Monika, gaming, Navdeep, Chaudhar, Anju, Lava, Prag Rajput, Chanchal Gupta. देखिए सब बच्चे सही आंसर दे रहे होंगे, मैं देख लेता हूँ अभी। स्पेडिक्स किस में होता है? अपने केले में होता है और खजूर में होता है, अच्छे से याद रखना है, ठीक है। हाइपोथेनेडियम किस में होता है अभी? अनार में होता है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट अपना गलत हो गया। स्पेडिक्स वापस गलत हो गया। पेनिकल किस में होता है? अनार में होता है, हाइपोथेनेडियम होता है, सॉरी पेनिकल होता है आम में और अनार में होता है हाइपोथेनेडियम। ऑप्शन नंबर थर्ड अपना एकदम सही आंसर अभी। जल्दी से बताओ अभी अंगूर के अंदर पुष्पक्रम कैसा होता है, कमेंट करके बता दो जल्दी से, सब बच्चों का सही आंसर है। बनाना और खजूर, चंचल गुप्ता बिल्कुल, सोनूनाथ, ओमकला, महावीर प्रसाद वर्मा, धर्म प्रकाश मयूरिया, सब बच्चे सही आंसर दे रहे हो। प्रेमलता आपका भी सी आंसर एकदम सही है अभी। इसमें क्या ऑप्शन नंबर थर्ड अपना एकदम सही आंसर है। अंगूर में सर पता नहीं गेमिंग रोग, कोई बात नहीं। अंगूर में इनफ्लोरेसेंस कैसा होता है? पेनिकल होता है, अभी बात की थी अपन लोगों ने, क्या है इसमें पेनिकल।
ठीक है, अभी पेनिकल अपने आम और अंगूर के अंदर आपको जनरली याद रखना। अनार में हाइपोथेनेडियम हो गया, अमरूद में अपन लोग सोलेटरी बात कर चुके हैं, सिट्रस होता है उसमें भी सोलेटरी होता है, बेलपत्तर में भी सोलेटरी होता है, खजूर केले की भी बात कर चुके हैं, जनरली अपने सारे मोस्ट ऑफ फ्रूट आ चुके हैं अभी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, मेटाजीनिया किस फल वर्ग से संबंधित है? मेटाजीनिया आपको बता चुका हूँ, एक टर्म थी उन्नीस सौ तेईस में स्विंगल नाम के साइंटिस्ट थे, उन्होंने दी थी भी। अच्छा, कीपैड से कमेंट कर रहा है भाई, ग्रेप पेनिकल, ड्रमस्टिक में भी पेनिकल, बनाना, बन्ना, बनाना पड़ दिया मैं, प्रेमलता, डेट पाम। देखो भी खजूर में, पपीते में, अनार में, फर्स्ट व सेकंड दोनों, जल्दी से देख लो भी। मेटाजीनिया किस फल वर्ग से संबंधित है, बताइए बताइए भी दोस्तों। चंचल गुप्ता खजूर होता है भी, इसके अलावा भी हो सकता है विक्रम यादव, पराग राजपूत, मक्का, खजूर। बताओ बताओ भी जल्दी से, मैं पानी पी लेता हूँ दोस्तों, जल्दी से कमेंट कर दीजिए। मेटाजीनिया टर्म किसने दी थी? मैंने बताया था उन्नीस सौ तेईस में स्विंगल नाम के साइंटिस्ट थे, उन्होंने दी थी भी खजूर। देखो खरूज, प्रियंका चौधरी, सब बच्चों का सही आंसर आ रहा है, पर आपको याद रखना ऑप्शन नंबर डी इसमें एकदम करेक्ट आंसर होगा। चलो छोटा सा, थोड़ा सा आसान सा तरीका बता दो मुझे मंजू मुगदल, मेटाजीनिया किसे कहते हैं? ऑप्शन नंबर डी आंसर होगा भी, इसमें पपीते में भी होता है, पर जनरली आपको कहीं पूछे ना ऑप्शन नंबर इसमें देखो फोर्थ के अंदर यहाँ पे ऐसे लिख देता वो बेर, तो आपको क्या ऑप्शन नंबर फर्स्ट चूज करना था, लेकिन इसमें ए और फर्स्ट और सेकंड दोनों दे रखे हैं, तो ये आंसर इसमें एकदम सही होगा। मेटाजीनिया के बारे में थोड़ा सा बता दो भाई, मेटाजीनिया क्या होता है? सारा हमको नहीं हो यार, जल्दी से बताइए भी। मेटाजीनिया के बारे में बता सकता है कोई? जो अपने पोलन होते हैं ना, देखो आपके अकॉर्डिंग ही बता देता हूँ फिर तो। परागणों का फलन पर प्रभाव या फिर पुष्पन पर प्रभाव क्या होता है? मेटाजीनिया होता है, इतना ही याद रखो भी। परागणों द्वारा पड़ने वाला, हेड से परागण करने की क्रिया, महावीर प्रसाद वर्मा। देखो जब अपना पोलन होता है ना, आउटसाइड एम्ब्रियो सेक इफेक्ट डालता है, जैसे कि अपना कोई भी फ्रूट होता है उसका पेरिकार्प आ गया, उसकी टेस्टा टेगमिना जैसे कि परतें आ गई, तो उनके ऊपर क्या, उनके स्वाद के अंदर जैसे उनकी एरोमा के अंदर इफेक्ट डालता है, उसे बोलते थे मेटाजीनिया। थोड़ा मोलिकुलर वे में इतना याद नहीं रखना, बस परागणों का फलन या पुष्पन पे प्रभाव को क्या बोलते हैं आप लोग, मेटाजीनिया बोलते हैं। इसमें ऑप्शन नंबर फोर्थ अपना एकदम सही आंसर है अभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पपीते में पुष्प कितने प्रकार के होते हैं? एक प्रकार के, दो प्रकार के, तीन प्रकार के या कोई नहीं? जल्दी से कमेंट कर लो अभी, जल्दी से कमेंट करके बता दो, लाइक एंड शेयर दो। बिल्कुल भी सभी बच्चे एक बार क्लास को लाइक कर दो यार, मैं देख लेता हूँ अभी कितने बच्चों ने लाइक किया क्लास को। हाँ अभी जल्दी से लाइक करो क्लास को यार। गेमिंग रोक ने ये आंसर दिया है, बताओ अभी जल्दी से कमेंट करके बताओ दोस्तों, किन किन बच्चों ने लाइक कर लिया। जितने 54 बच्चे देख रहे हैं अभी। नर का मादा से पहले परिपक्व होना प्रोटो एंट्री होता है अभी, प्रोटोगाइनिन डाइकोगेमी का भाग है, ये भी अपन लोग कभी बाद में डिस्कस करेंगे। जल्दी से बताओ अभी बी आंसर क्यों दे रहे हो बेटा, सी भी क्यों दे रहे हो? अरे ऑप्शन ही नहीं चूज करना है आप लोगों को इसमें तो।
आप लोगों को इसमें ऑप्शन ही चूज नहीं करना आया। देखो मैं बताता हूँ कैसे, नर व मादा, नर मादा। देखो अब मैं बता लेता हूँ, सोनम वर्मा, विक्रम यादव, यस सर। देखो छोटी सी चीज़ बताता हूँ मैं, एक प्रकार का यानी कि नर हो सकता है, मादा हो सकता है, और क्या हो सकता है अपने, या तो एक नर होगा या एक मादा होगा या उभयलिंगी होगा। थोड़ा समझना इसको, थोड़ा स्टेटमेंट टाइप का है। इसमें एक प्रकार का यानी कि या तो ये है या ये है या ये है, ठीक है, तीनों में से दो प्रकार का है, या फिर ये दो हैं या फिर ये दो हैं, ठीक है, तीन प्रकार का यानी कि तीनों हैं। तो कंडीशन तीनों हो सकती है, मैंने कर दिया। ऑप्शन नंबर डी आएगा, सॉरी भाई ऑप्शन नंबर थर्ड आएगा इसमें एकदम राइट आंसर। तीन प्रकार का हो सकता है, बी नहीं करना है भी आपको, तीन प्रकार का होता है। हाँ भाई देखो मैंने एक ट्रिक बताई थी, क्या बताई थी, डी डी पी। अपना जो पपीता होता है वो क्या होता है, डायोसियस होता है, डायोसियस होता है, और डाइकोट होता है, और क्या होता है, पॉलीगेमस होता है। जल्दी से मैं आपको टर्म बता देता हूँ। डायोसियस यानी कि नर व मादा अलग अलग प्लांट पे स्थित होते हैं, ठीक है। और डाइकोट यानी कि द्विबीजपत्री। पॉलीगेमस यानी कि उस पर नर पुष्प भी होते हैं, मादा पुष्प भी होते हैं, उभयलिंगी पुष्प भी होते हैं, तीनों तरह के पुष्प भी होते हैं। इसके लिए को क्या बोलते हैं, पॉलीगेमस। इस टर्म को क्या बोलते हैं, पॉलीगेमस। तो आपको पता है डीडीपी आपको अच्छे से याद रखना, ये क्वेश्चन कभी ना कभी पूछा जाएगा भी। इसमें राइट आंसर अपना ऑप्शन नंबर थर्ड, सभी बच्चों का सही आंसर था। गाइनोडायोसियस, हाँ भी मादा प्लस में द्विलिंगी। आगो आगो की चलिए भी नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। जल्दी से कमेंट कर, आ, क्या हुआ अभी आज क्वेश्चन खत्म यार, ये क्या हुआ, चेक कर लेता हूँ, एक मिनट होल्ड रखिए आप लोग। इतनी जल्दी कैसे खत्म हो सकते हैं अभी क्वेश्चन? हाँ डायोसियस एक लिंग ही होता है अभी, आर के अलावा क्या सभी हंस क्यों रहे हैं पता नहीं भाई। डायोसियस एक खत्म, हाँ भी tata bye bye see you soon. चलो भी जो बच्चे RPSC डब्ल्यू की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए इकतीस सौ रुपये में कोर्स है, और FSO के लिए मात्र और मात्र पच्चीस सौ रुपये में। चलो आप लोगों के लिए खुशखबरी ये थी, कोई भी बच्चा प्री पीजी की तैयारी कर रहा है, ICAR की कर रहा है, जेट की कर रहा है, BHU की कर रहा है, रुको सर लाइक कर देती हूँ, रुको सर लाइक कर देती हूँ, हाँ भी मैं रुक रखा हूँ, इतनी बार पढ़ रहा हूँ तो भी रुक गया था मैं। सोनू छुट्टी छुट्टी नहीं, पहले सुन लो भी, ऐसा भैया ये पागल है। चलो गुड न्यूज़ ये थी, आप लोग सुनना चाहोगे? जल्दी से गुड न्यूज़ सुनना चाहोगे क्या? भी आप लोगों को मैं थ्योरी करवाऊँ, अच्छी बात है कि थ्योरी स्टार्ट कर देता हूँ मैं आप लोगों के लिए। जल्दी से कमेंट करके बताओ भी, थ्योरी स्टार्ट कर दूँ क्या? जल्दी से बता दो भी। सर गुड न्यूज़ बोलो अब। एग्जिट एग्जिट नहीं हुआ चुको, और एक बार थोड़ा वेट कीजिए मैं बताता हूँ। यस सर, और थ्योरी का थोड़ा लेवल भी बताऊँगा आपको। यस सर, देखिए गुड न्यूज़ बोलो। हाँ मामा जी जल्दी ना, प्रियंका बना आप रहने दो फिर, बिल्कुल सही टाइम पर आए हो। रवि, रवि कौन सा आ गया अभी? No sir, yes sir. ओम कल आपको नहीं करनी थ्योरी? हाँ सर। देखो मोस्ट ऑफ बच्चे सही आंसर दे रहे हैं अभी। यस सर करवाओ सर, आपको सही लगे, अरे वाह बहुत अच्छी बात है। देखो अपन लोग करेंगे थ्योरी अभी, देखो अभी सबसे पहले मैं आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही अपनी फ्रूट क्रॉप कराऊंगा, क्या बनाना, और उसके अंदर अपन लोग पूरा का पूरा एडवांस पढ़ेंगे भी। भी जितना एएफओ के अंदर आता है ना एग्रीकल्चर फील्ड ऑफिसर, जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं, अभी मशरूम करवा दूंगा, जल्दी बोलो सर। जो एएफओ की तैयारी कर रहे हैं, जेट की तैयारी कर रहे हैं, BHU की तैयारी कर रहे हैं, प्री पीजी की तैयारी कर रहे हैं, या भी कोई भी बीएससी एमएससी लेवल का जैसे कि एओ डब्ल्यू दोनों की तैयारी कर रहे हैं, उनके अंदर भी देखिए जो भी आपको क्रॉप पढ़ाई जाएगी ना उससे बाहर नहीं आएगा। उससे पहले अपन लोग डिस्कस करेंगे भी क्या। देखो जब भी मैं आपको पढ़ाने जाऊँगा ना, जैसे कि मैं हाँ इंग्लिश में क्या दोनों मिक्स बाई लैंग्वेज चलने देंगे भी, वैसे मैं हिंदी मीडियम हूँ तो हिंदी वालों को ज़्यादा बताऊँगा, पर आप लोग समझ सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। गुड न्यूज़ सर, यही गुड न्यूज़ थी। जैसे कि अपन लोग अपनी थ्योरी स्टार्ट करेंगे ना, उससे पहले मैं आपको उसके क्वेश्चन दूंगा भी ये ये क्वेश्चन आ चुके हैं भाई, देखो उससे आपका आइडिया लग जाएगा। जैसे कि एएफओ के एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आया हुआ है अपने बनाना से, तो वो आपको पहले ही मेंशन मिलेंगे भी ऐसे ऐसे क्वेश्चन आए थे, इससे अपन लोग आगे डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। इस तरह के होगा, जैसे जेट में बनाना से ये क्वेश्चन आया था, BHU में ये, इस एग्जाम में ये आया था, इसमें ये आया था, तो भी उस तरह के अपन लोग क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, ठीक है अभी। तो आप सभी लोग तैयार होंगे, मैं भी मंडे से मैं तैयार करता हूँ और आपको पीपीटी पे पढ़ाऊंगा भी, क्योंकि लिखाई आपको ही पता है मेरी कितनी प्यारी है, बनाना भी पता नहीं लग रहा होगा बनाना है क्या, कॉपी पेस्ट स्टार्ट हो गए भी। और भी आप लोगों को क्लास कैसी लगी आज की? मशरूम करवा दूंगा, एग्जाम में आ रहा है। अच्छा टिंकू चौधरी ये बात है क्या? तो यार मुझे याद दिलवाइयो, तो तुझे पता है कैसे याद दिलाना है, मैं मशरूम का बताता हूँ तुझे। क्यूज गुड है, हाँ क्यूज भी करते रहेंगे, ऐसी कोई क्यूज चलेगी अपनी साथ में एक्स्ट्रा। भाई मशरूम फार्म लगा रहा है क्या, बार बार पूछ रहा है। बताओ अभी आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी, जल्दी से कमेंट करके बता दो दोस्तों, जल्दी से कमेंट करके बता दो अभी आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी। एक बार सारे के सारे बच्चे है ना क्लास को लाइक करो, 51 लाइक है ओनली ओनली, जल्दी से इसको बढ़ा दो, सारे के सारे बच्चे लाइक कराओ। ये देखो आपके सामने ही देख रहा हूँ मैं खुद की वीडियो, जल्दी से लाइक कराओ। सर टाइम क्या होगा? फिर अपनी 9 बजे से रखेंगे भी। नाइस सर, हाथों पर कंट्रोल नहीं होता है रवि भैया, ऐसे आजा मन्नत दीदी क्लास में थ्योरी गजब sir ji, thank you Reena Meena, Vicky Jat, Anju Gormana. अरे कोई बात नहीं, कंट्रोल रखो आप, बार बार पेस्ट भी मत करो मंजू मुग्धर। अ, मैंने तो 2 बार कर दिया, 2 बार नहीं करना था। चलो अभी बढ़िया है। तो थ्योरी वाला पढ़े लिखे होकर बच्चों जैसी हरकतें कर रहे हो यार, दिख गया सर को एक बार में। हाँ भाई, अरे फिर से यार क्या है ये, बार बार लगे रहते हो आप लोग। Very nice class sir, thank you Mahavir Prasad Naseeb. और भाई कोई बात बताना चाहता है मुझे, कोई डिस्कस या फिर कोई सजेशन वगैरह देना चाहता है हमारी क्लास के लिए, कोई भी बच्चा अगर सजेशन देना चाहता है तो अभी भी अपना कमेंट बॉक्स ऑन है, जल्दी से आप लोग कमेंट करके बता दो, मैं समझ जाऊंगा अभी आप लोग ये सजेस्ट करना चाहते हो, हमें ये करना चाहिए। प्रियंका चौधरी, मेवल, सुभाष चंद्र, सब बच्चों का thank you भी। आर के अलावा भैया कल क्या बोल रहे थे भाई, देखो डिस्कस मत करो, मैंने लास्ट में सेशन किस लिए रखा है ये भी आप लोग कुछ हमें सजेस्ट करो, आप ये कीजिए सर, तो वो होगा भी।
सर इनकी बार बार पिटाई कर दो। हाँ अभी पिटाई हो जाएगी इनकी। सर मैं आजकल क्लास में नहीं आता किसी में भी, कोई बात नहीं। सर आप किसकी तैयारी कर रहे हो अभी? यार क्या बताऊँ, ऑल ओवर फ्रूट करवाओ सर। हाँ पराग राजपूत बिल्कुल ऑल ओवर फ्रूट करवाऊंगा अभी। पहले आप लोग एक थोड़ा ट्रेलर देखना, मेरे को याद नहीं आ रहा कुछ पूछती है। सोनम फिर शुरू हो गई। सर पीडीएफ टेलीग्राम पे डलवा देना। हाँ भी पीडीएफ आपको जरूर दे दूंगा मैं, जो आपको मैं बता रहा हूँ ना तकड़ा कंटेंट दूंगा, मेरा वादा है आपसे भी। आप लोग फ्री में ना इतना कुछ लेके जाओगे, अपनी जो भी फर्स्ट ग्रुप होगी जैसे कि बनाना होगा जितना आपने कोई भी कोचिंग से नहीं पढ़ा होगा, मेरा वादा है आपसे। और एकदम देखो भी आपको ये भी बता दूँ, जो बच्चे सुपरवाइजर की तैयारी कर रहे हैं एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग इसमें कौन सा आंसर है? सर हम आदमी कब बने? <laughs> आदमी कब बनोगे? अभी क्या हो भाई, आदमी की कोई फेज होती है क्या? मुझे तो टिंकू चौधरी नाम से आदमी लग रहा है। जनरल क्ला, क्लास की क्लास की हो सर, ICAR फाइट कर सकते हैं ऐसा पढ़ाओ। अभी मैं क्या बोल रहा हूँ यार, एफओ तक की बात ले रहा हूँ, एओ की तक की बात कर रहा हूँ, तो टेंशन मत ले। जो बच्चे कंटेंट कंटेंट मांगते हैं ना अभी सर थोड़ा लेवल अप रखो, लेवल अप रखो, तो भी लेवल ही बढ़ा रहा हूँ मैं। और कुछ कोई बोलना चाहेगा? भी बिल्कुल, जिनको लेवल चाहिए था ना उनको लेवल मिलेगा। अब देखो भी जनरली अपन ने बनाना, जैसे कि मैं पढ़ाने जाऊंगा, सिंपल चीज़ें सब ने पढ़ रखी है, ठीक है सर। जोश पहलू <laughs> अच्छा सर जनरल एग्रीकल्चर करवा दो, जनरल एग्रीकल्चर अपने सर ले रहे हैं, अभी मैं हॉर्टिकल्चर करवाऊंगा। सर जोधपुर यूनिवर्सिटी का एग्जाम कब तक होगा? सर बता देंगे अभी आपको। सर अभी टावर है आपके? अभी टावर है, मतलब रेंज है क्या फ़ोन में है? Thanks sir. तो अभी किसी बच्चे ने कोई सजेशन नहीं दिया है मुझे, तो कुछ भी नहीं बताया अभी, ऐसे ही मतलब आपस में बातें कर रहे हो आप लोग। कोई कुछ बताना। सर आप बहुत गजब पढ़ाते हो, आप इन सबसे पढ़ो गुरुजी। तीनों तबर धन्यवाद। सॉरी भैया सिस्टर आदि ठेस पहुंची तो कॉपी पेस्ट। हाँ जेट की तैयारी के लिए आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो अगर आपको ऑफलाइन तैयारी करनी है तो। मेडिसिनल प्लांट की थ्योरी पढ़ाऊँ? थ्योरी पढ़ा दूँ अभी? अरे मैं वो हॉर्टिकल्चर सारा ले लूँगा, हॉर्टी हॉर्टी हॉर्टी, हाँ हॉर्टी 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 यही चलेगा अभी। बस मेडिसिनल प्लांट की, अरे मैं बोल रहा हूँ ना सारी क्रॉप्स ले लूँगा, वो भी एडवांस। सर आप कोचिंग करवाते हो क्या? हाँ भी मैं कोचिंग करवाता हूँ ना, हमारा Live प्लेटफॉर्म है, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है अभी। देखो अपना Agri Power JAIPUR का सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन ही है, अपना ऑफलाइन नहीं है। आपको ऑफलाइन कोचिंग करनी है तो आप इन नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो, हम आपको बेस्ट से बेस्ट सजेस्ट करेंगे भी, ठीक है। हॉर्टिकल्चर बेस्ट, हाँ भी हॉर्टिकल्चर बढ़िया लगता है मुझे, इंटरेस्ट होना चाहिए अपना यार, कोई भी सब्जेक्ट में हो, मेरा इसमें है। फ्री में ही पढ़ा रहा हूँ भाई, और क्या लूँ आपसे, कुछ भेज दे पैसे इन नंबर पे, फ़ोन पे कर दे लाख दो लाख। हाँ भी इमोशनल शायरी हो जाए, शायरी सुनाऊँ क्या फिर आप लोगों को एक? ओके सर, बताइए बताइए भी। सर निर्मल सर जी को कब लाओगे भाई? एग्री वर्ल्ड को होटी पढ़ाओ राज भैया। चलिए भी tata bye bye, see you soon, अपन लोग कल मिलते हैं। सुनाओ सर। नहीं आज नहीं, कल सुनते हैं। जो हो गया उसे सोचा नहीं करते, जो मिल गया उसे खोया नहीं करते, हासिल होती है उन्हें मंजिलें जो वक्त को देखकर रोया नहीं करते। अरे वाह भाई, इस शायरी के साथ अपन लोग अपनी क्लास को ख़त्म करते हैं।